आज से करीब करीब सो साल पहले बर्मूडा ट्रैंगल के पास गायब होने के बाद खोया जहाज अचानक से सो साल बाद फिर से कैसे लोटाया हेलो दोस्तों, फैक्ट स्मिट्स में आप सबका स्वागत है लोगों का मानना है कि एक आसामान्य गटना का शिकर होने के कारण SS कोटोपैक सी वास्तों में एक दूरभाग या पूरन तूफान के दोरान डूब गया था 29 नवेंबर 1925 को SS कोटोपैक सी, चाल्स्टन, सौथ कैरोलिना से कोईले के माल और 32 चालक दल के साथ रवाना होई थी हवाना क्यूबा से होकर जहास जब बर्मूरा ट्रैंगल के पास से गुजरा तो 2-3 दिन तक वहाँ पर एक ट्रॉपिकल तूफान चल रहा था और कुछ दिनों के बाद जहास तूरंद गायब हो गया जैसा कि ऑनलाइन प्रसारीत और विबिन्न कहानी और द्वारा बोला जाता है अब लगबग सो साल बाद शिवरिक हंटर्स के एक टीम का कहना है कि उन्होंने अंतिम रूप से सेंट ऑगस्टीन फ्लॉरिडा के तट पर उन्हें एक डैमेज नाव के आउशिश प्राप्त हुए थे जब उनकी पेचान की गई जिसे देखकर वो एस एस कोटोपैक्सी होने का अंदाचा लगाया जा रहा था माइकल बारनेट नेशनल ओशानिस एन एटमोस्पियर एडमिनिस्ट्रेशन एन ओ एए के एक मरीन बायोलोजिस्ट है जो फॉसिल्स को खोजने में मदद करते थे हफस्टन पोस्ट के इडी मजजा को इमेल के माध्यम से बताते हैं यो अव इश्वासनियो रूप से रोमांचित था में बहुत से शिफ्रिक डायूस किये लेकिन ये वास्तों में बहुत इंट्रेस्टिंग था नवेंबर 16 1977 को रिलीज हुए एक सायन फिक्षन मूवी क्लोस एंकाउंटर ओफ थर्ड काइड में दिखाया गया था कि जहाज के गायब होने के पीछे एलियंस का हाथ था पर कुछ सी डायवर्स ने खोच करते हुए उन सारे कालपनिक थेरिज और शरियंतर से पड़दा हटा दिया जैसा कि क्लोस एंकाउंटर में दिखाया गया था कि जहाज गोबी डेजर्ट में मिला था पर वास्तों में वो फ्लोरिडा में स्तिर्थ सेंट आउगस्टीन से 35 मिल के दूरी पर प्राप्त हुआ था बारनेट ने पहली पार 15 साल पहले बरबाद हुए जहाज को देखा था लेकिन वो सबी नहीं जानते थे जो जहाज उन्हें प्राप्त हुआ है वास्तों में यही कोटो पैक्सी है पर वे साबित करना उनके सामने असली चुनोती थी वो जानते थे कि सेंट आउगस्टीन से एक जहाज नीचे चला गया है पर वो बहुत समय तक मिट्टी में दबे रहने के कारण वो ऐसे आदमी के तलाश में थे जो कि उसके मलबे की पैचान करने में प्रशिक्षित था बारनेट ने रविवार को NPR के विकेंड एडिशन में बताया उन्हें जहाँ पर जहाज प्राप्त हुआ था वो लगबग एक क्राइम सीन या एरक्राफ्ट एक्सिडेंट साइड जैसा दीक रहा था जहाँ आप सभी डैमेज चीजे एक साथ रखने की कोशिश नहीं कर पाओगे क्योंकि ये हॉलिवुड फिलिम सेट नहीं है जब उन्होंने अपने पाटनर के साथ पुरे जहाज का मेजरमेंट लिया और उसे कोटोपैक्सी को बनाने में यूज किये गए ब्लूप्रिंट के साथ कंपेर किया और यहाँ तक की उन्हें पुराने कोईले के तुकड़े भी वहाँ पर मिले जो कोटोपैक्सी के टारगों में उन्हें प्राप्त हुए उनको जहाज के मेजरमेंट प्राप्त करने के लिए लगबग 12 डाइवर्स की मदद लेनी पड़ी थी लेकिन ब्रिटिश इतियासक कार काय वॉल्टर्स ने 1 डिसंबर 1925 को फ्लोरीडा के तठ रेका से महस कुछ डजन मिल दूर कोटोपैक्सी से बेजे गए एक भूले हुए सिगनल का उलेक करते हुए सबसे बड़ा डिस्ट्रे सिगनल में से एक को दिखाया बारनेट और ब्रिटिश इतियासक कार के द्वारा किये गए खोश से पता चला है कि क्यूँ कोटोपैक्सी के लापता होने के बाद चालक दलके परिवारों ने जहास के कारपेंटर्स को विटनेस बनाते हुए कमपनी पर मुकदमा दायर किया परिवारों को जहास के कारपेंटर्स मिल गए थे जिन्होंने गवाई दी थी कि बहुत भारी तूफान के कारण जहास ने हैज कवर तोड़ दिया होगा जिसका उप्योग कोईले को ढखने के लिए किया जाता था यदि पानी जहास पर सवार हो जाता है और कारगो हैज कव कवर तूप जाता है तो तूटे हुए कवर का मतलब है कि जहास बाड के कारण डूब सकता है बारनेट ने कहा हम गवाई से जानते है कि हैज कवर मरामत की उदास स्तिती में था वे बोलते है ये सबी कारगो हैज कवर मरामत के प्रक्रिया में थे फिर भी क्यूबा से रवा उनके पास कोटोपैक्सी के योजना थी और उनके पास उस गटना में मारे गए चालक दल के रिष्टेदार के नयाले रेकॉर्ड थे जिन्होंने कमपनी के मालक पर मुकदमा दायर किया था जहास के डुबने में निश्चित रूप से एक बूमी का निबाने के लिए पास का बर्मुडा ट्रेंगल होटसपोट जगा है जैसा कि इन वर्षों में कोटोपैक्सी बर्मुडा ट्रेंगल में गायब हुए जाहास में से एक रहा है जो की ओलोकिक तरीकों पर लोट आया है इन लंबिक कहानियों से अधिकांश को हटा दिया जाता है और यह शेत्रवास्त में एक रहस्य धंग से गायब होने के लिए हॉट्सपोट माना जाता है क्यूंकि हमारे ग्रह में महाँ सागर में Πानी का लगऑ 70 प्रतिश्यद हिस्सा है इसलिए चीजे हर बार वहाँ से गायप होने में एक रहस्य है जो कोई सुल्जा नहीं पाया है यदि कोटो पैक्सी कोई सबूत है तो ये खोए हुए जाहाज कभी-कभी फिर से लोट आते है दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर लीजी और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लीजी